नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल Study Era में। आज हम लोग अपना नेक्स्ट वीडियो जो सिलेबस का चल रहा था, जनरल नॉलेज का, जीके सिलेबस जो लक्ष्य बिहार बीएड के अंतर्गत चल रहा है, उसका पार्ट फोर स्टार्ट करने वाले हैं। पार्ट फोर में क्या-क्या पढ़ना है, ऑलरेडी मैंने पार्ट थ्री कंप्लीट कर दिया है। पार्ट वन से लेकर पार्ट थ्री तक आप उसको देख लीजिए, नोट कर लीजिए, नोट डाउन कर लीजिए, या अगर स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए। बट सबसे अच्छा होगा कि आप उसको कलम और पेन, कॉपी और पेन से उस पर लिख लें और उसके बाद उसको स्टडी करें। तो आइए हम लोग नेक्स्ट पार्ट स्टार्ट करते हैं, दैट इज़ पार्ट फोर। देखिए पार्ट फोर में क्या है, पार्ट फोर में हमारा पॉलिटी पोर्शन है, ठीक है। पार्ट फोर में हमारा पॉलिटी पोर्शन है, ठीक है। पॉलिटी से रिलेटेड आज हम लोग डिस्कस करेंगे क्या-क्या पढ़ना है हमें। मैंने इसे लिखा है, ठीक है। हालांकि वीडियो बनाने में थोड़ा लेट हो रहा है, इसके पीछे कुछ रीजंस है, ठीक है। इसको अच्छे से देखना पड़ता है, क्वेश्चंस कब कैसे पूछा गया उसके अकॉर्डिंग तैयार करना पड़ता है सिलेबस। हालांकि आपको पता ही है कि जो पॉलिटी का सिलेबस है ऑल ओवर सभी में सेम ही होता है, एक ही होता है। तो देखिए सबसे पहला क्या है, सबसे पहला हमें पढ़ना है framing of the Indian constitution, framing of the of the Indian constitution, ठीक है। इसको आप नोट डाउन कर लेंगे। भारतीय संविधान का निर्माण, ठीक है, भारतीय संविधान का, भारतीय संविधान का निर्माण, ये आपका पहला टॉपिक है, भारतीय संविधान का निर्माण। दूसरा क्या है, sources of Indian constitution, sources of sources of Indian constitution, ठीक है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन क्या क्या सोर्सेज है, मतलब कहाँ कहाँ से इसको लिए गए हैं, भारतीय लिए गए, रेफरेंस लिए गए, कहाँ कहाँ से इसका रेफरेंस लिया गया है, भारतीय संविधान के स्रोत, भारतीय संविधान के स्रोत, ठीक है। एक चीज़ आप हमेशा याद रख लीजिए कि जो भारत का संविधान है वो कॉपी पेस्टेड संविधान नहीं है, कहीं से भी कॉपी पेस्ट नहीं किया गया है। अगर कोई भी बोलता है तो ठीक है, उनका अपना राय है, उनका अपना पर्सनल थिंकिंग है, लेकिन कॉपी पेस्टेड नहीं है, ठीक है। एज ए रेफरेंस लिया गया है, पढ़ा गया है, सभी देशों के संविधान को पहले पढ़ा गया, उसके बाद भारत को एक अच्छा संविधान बनाने का प्रयास किया गया है, ठीक है। थर्ड में आ जाइए, थर्ड में क्या है, Unionanditsterritory, union and its territory, territory, ये है संघ और उसके क्षेत्र के बारे में आपको पढ़ना है। संघ और उसके क्षेत्र मतलब एक संघ में क्या, वहाँ पे क्या पावर है, कैसे किस तरह के पावर है, और टेरिटरी में क्या पावर है, उसके क्षेत्र।
ठीक है, आप देखते होंगे जो स्टेट होता है और टेरिटरी होता है तो उन दोनों का जो पावर होता है वो अलग अलग होता है। ठीक है, Citizenship, सिटीजन, Citizenship नागरिकता, नागरिकता, इसके विषय में पढ़ना है, इसको आप लोग पढ़ेंगे। FundamentalRights काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इससे क्वेश्चन रहता ही रहता है। FundamentalRights, इससे दो या तीन क्वेश्चन रहेंगे ही रहेंगे। इसको सबसे पहले जो पॉलिटी पोर्शन है इसको सबसे पहले पढ़ा जाएगा। मौलिक अधिकार क्या क्या हैं उसको पढ़ने की ज़रूरत है। मौलिक अधिकार क्या क्या है उसको पढ़ने की ज़रूरत है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको आप सबसे पहले पढ़ेंगे। FundamentalRights को सबसे पहले स्टडी करेंगे। ठीक है, इसको सबसे पहले मैं स्टार मार्क कर देता हूं, इसको सबसे पहले आप स्टडी करेंगे। ठीक है, नेक्स्ट में क्या है, नेक्स्ट में हमारा जो है डी DPSP, आप सभी लोग जानते हैं इसके बारे में, DPSP. नेक्स्ट में जो है हमारा वो DPSP है, DPSP directive principle of state policy, इसको बोलते हैं राज्य के, राज्य के नीति निर्देशक तत्व, निर्देशक तत्व। इसको अगर आप कॉपी पेन से अगर इसको लिख लेंगे, नोट डाउन कर लेंगे तो काफ़ी हेल्पफुल होगा, आपको चीज़ें याद हो जाएंगी कि हमको क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है। ठीक है, नेक्स्ट में है फंडामेंटल ड्यूटीज, आपका ये भी इंपॉर्टेंट है, सबसे पहले हम लोग यही चीज़ पढ़ेंगे, फंडामेंटल ड्यूटीज, फंडामेंटल ड्यूटीज, मौलिक कर्तव्य क्या है, मौलिक कर्तव्य। ठीक है, देखिए मौलिक अधिकार है तो मौलिक हमारे कुछ कर्तव्य है। इसके बाद पढ़ना है हमें द प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट मतलब प्रेसिडेंट को क्या क्या पावर है, प्रेसिडेंट के क्या क्या कार्य होते हैं, प्रेसिडेंट कब प्रेसिडेंट को हटाया जा सकता है, ठीक है, कब उसको हटाया जा सकता है, किस स्टेज में हटाया जा सकता है, इनका क्वालिफिकेशन, एसेंशियल क्वालिफिकेशन जो बोलते हैं, एलिजिबिलिटी जो बोलते हैं वो क्या हो सकता है, कितने उम्र, मिनिमम कितना उम्र चाहिए, तो ये सारी चीज़ें इसमें पढ़नी है। उसी तरह द प्राइम मिनिस्टर के बारे में पढ़ना है, the prime minister, the prime minister, प्रधानमंत्री के बारे में पढ़ना है, प्रधानमंत्री। देखिए इन सभी के बारे में ऐसा नहीं है कि पूरा डिटेल में पढ़ना है, नहीं, जो कुछ ये है आर्टिकल है उनको स्टडी कर लेना, किसके तहत प्रधानमंत्री आते हैं, किसके तहत राष्ट्रपति आते हैं, ये सब चीज़ें पढ़ लेनी है। ठीक है, आइए आगे हम लोग चलते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट ये है fundamental rights and fundamental duties and DPSP, ये तीनों आप सबसे पहले पढ़ेंगे, इसके बाद कोई और चीज़ पढ़ेंगे, ठीक है। नेक्स्ट में आ जाइए, आगे चलते हैं हम लोग। जो हमारा टेंथ नंबर टॉपिक है इसमें उसको लिख लेते हैं। अगर मेरे पास तो एक्चुअली में टाइम नहीं है, नहीं तो हम लोग वन बाई वन इसको डिस्कस भी करते हैं कि क्या पढ़ना है नहीं पढ़ना है, बट इतना पढ़ाया नहीं जा सकता है। आप इसको कोई भी रिलायबल सोर्स जो आपको लगता है नेट पर, वहाँ से पढ़ सकते हैं। नेट पे, यूट्यूब पे ऑलरेडी अवेलेबल है ये सभी चीज़ें। टेन में पढ़ना है पार्लियामेंट, पार्लियामेंट पढ़ना है, संसद, संसद इसको ज़रूर पढ़ लीजिए। इसमें दो चीज़ें पढ़नी है आपको, एक है राज्यसभा, एक है राज्यसभा, ठीक है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। एक है राज्यसभा, राज्यसभा और दूसरा है, दूसरा है लोकसभा, लोकसभा, ठीक है। नेक्स्ट में हमें पढ़ना है सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट पढ़ना है। सुप्रीम कोर्ट में उच्चतम न्यायालय इसको बोलते हैं, उच्चतम न्यायालय, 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 उच्चतम न्यायालय बोलते हैं इसको। नेक्स्ट में हमको पढ़ना है कंप्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल, यानी कि कैग, जिसको CAG बोलते हैं हम लोग, कंप्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल, ये पढ़ना है। इसमें नियंत्रक और महालेख, महालेखा परीक्षक, परीक्षक, ये पढ़ना है इसमें, ठीक है। इसमें सबसे, इसमें कौन सा टॉपिक पहले पढ़ना है उसको भी हम डिस्कस करेंगे। उसके बाद है गवर्नर, द गवर्नर, राज्यपाल, राज्यपाल, ठीक है। नेक्स्ट में आइए, नेक्स्ट में क्या है उसको देख लेते हैं। नेक्स्ट में है state council of minister, state council of minister, जिसको हम लोग बोलते हैं राज्य, राज्य मंत्री परिषद, राज्य मंत्री परिषद बोलते हैं इसको, ठीक है। 15 में है स्टेट लेजिस्लेचर, स्टेट लेजिस्लेचर, ये है राज्य विधायिका, राज्य विधायिका, विधायिका, राज्य विधायिका। नेक्स्ट में हमारा हाई कोर्ट, हाई कोर्ट जिसको बोलते हैं उच्च न्यायालय, उच्च न्यायालय, ठीक है, इसको उच्च न्यायालय बोलते हैं। नेक्स्ट में है the panchayat, the panchayats, the panchayats, panchayat बोलते हैं इसको, ठीक है। इस टेंट है कैग पढ़ना है, सबसे पहले कैग पढ़ेंगे, उसके बाद कोई और टॉपिक, ठीक है, उसके बाद फिर हम लोग कोई और टॉपिक पढ़ेंगे। आइए नेक्स्ट में हम लिख लेते हैं, नेक्स्ट में क्या पढ़ना है हमको, 18 नंबर क्या है उसको देख लेते हैं। 18 नंबर क्या है उसको देख लेते हैं। तो 18 नंबर में क्या है, 18 नंबर में क्या है, द म्युनिसिपैलिटीज, द म्युनिसिपैलिटीज, इसके बारे में पढ़ना है। नगर पालिका, नगर पालिकाओं, इसके बारे में पढ़ना है। देखिए पढ़ना सब कुछ है, इसमें कुछ छोड़ नहीं सकते, क्योंकि आपको पता ही है कि जनरल नॉलेज का सिलेबस कहीं से भी पूछा जा सकता है। इलेक्शन कमीशन, इलेक्शन कमीशन, अब यही है कि इसमें इतना, इसमें ज़्यादा डिटेल नहीं जाना है, बीपीएससी का जो सिलेबस है उसमें नहीं जाना है। चुनाव आयोग, चुनाव आयोग, ठीक है, चुनाव आयोग पढ़ लेना है। नेक्स्ट में जो टॉपिक है आपका वो है national development council, NDC, national development, national development council, ठीक है, इसको बोलते हैं राष्ट्रीय विकास परिषद, राष्ट्रीय विकास परिषद, परिषद बोलते हैं इसको, ठीक है। नेक्स्ट में 21 में देख लीजिए, फाइनेंस कमीशन पढ़ना है आपको, फाइनेंस कमीशन, फाइनेंस कमीशन पढ़ना है, ठीक है। वित्त आयोग, वित्त आयोग पढ़ना है इसमें हमको, ठीक है। नेक्स्ट में हमको पढ़ना है important constitutional, important constitutional, constitutional amendments, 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 ठीक है, अमेंडमेंट्स, सॉरी अमेंडमेंट्स, ठीक है। इसमें क्या है, महत्वपूर्ण, महत्वपूर्ण संवैधानिक, संवैधानिक संशोधन, संशोधन। देखिए तो ये चीज़ें हैं पॉलिटी में, ऐसा नहीं है ये चीज़ें आप नेट से भी कहीं से भी पढ़ सकते थे कि इतना बाईस टॉपिक है, ये तो हर जगह मिल जाएगा, ठीक है, एक कोई बड़ी चीज़ नहीं है। लेकिन एक बीएड के लिए क्या होना चाहिए, बिहार बीएड के लिए क्या सब्जेक्ट क्या टॉपिक होने चाहिए, वो मैंने लिखा है। ये आप आसानी से कहीं से भी डाउनलोड कर सकते थे, लेकिन एक बार इसको ध्यान में रखते हुए तब स्टडी की ओर जाएंगे, उसको पढ़ेंगे, उसको देखेंगे और इसी के अकॉर्डिंग पढ़िए। जैसे इसमें जो सब इसमें जो इम्पोर्टेंट है, इसमें एक ये पढ़ लीजिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट। बाकी क्वेश्चन कहीं से भी पूछा जा सकता है, इस तरह से ब्लाइंडली जो है गेस नहीं कर सकते हैं, ब्लाइंडली गेस नहीं किया जा सकता है, ठीक है। पढ़ना आपको सभी कुछ होगा, मेनली आर्टिकल पढ़ लीजिए, किस आर्टिकल के तहत क्या आता है क्या नहीं आता है, उसको ज़रूर पढ़िए, उसको ध्यान में रखिए। तो मैंने जो स्टार मार्क किया उसको एक बार पहले पढ़ेंगे और उसके बाद अगर टाइम बचता है तो सारी चीज़ों को हम लोग स्टडी करेंगे। जनरल नॉलेज में आगे भी जो नेक्स्ट पार्ट है, नेक्स्ट पार्ट है उसको हम लोग आपके साथ डिस्कस करेंगे। अभी मैंने पॉलिटी डिस्कस कर लिया, ज्योग्राफी डिस्कस कर लिया, हिस्ट्री डिस्कस कर लिया है, क्या क्या टॉपिक्स पढ़ने हैं। नेक्स्ट में हम लोग डिस्कस करेंगे इंडियन इकोनॉमी। नेक्स्ट जो हमारा नेक्स्ट होगा, नेक्स्ट जो होगा हमारा वो इंडियन इकोनॉमी से रिलेटेड होगा। नेक्स्ट जो होगा हमारा क्या हो जाएगा, Indian Indian economy. Indian economy में क्या पढ़ना है उसको हम आपके साथ डिस्कस करेंगे बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में, एक दो दिन में वीडियो मैं लाऊंगा इसका नेक्स्ट पार्ट। इस वीडियो को कंप्लीट देखें, पूरा देखें और एक एक टॉपिक को कॉपी में लिखें। ऐसा नहीं है कि स्क्रीनशॉट मार के मोबाइल में रख लिए हो गया काम खत्म, नहीं, कॉपी बनाइए। इसका सिलेबस, पहले सिलेबस कंप्लीट सिलेबस आपके पास होना चाहिए, तभी आप पढ़ पाएंगे। आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट पार्ट का, इसी का नेक्स्ट पार्ट हम लोग देखेंगे और आपके साथ डिस्कस करेंगे। आज के लिए इतना ही। Thank you and have a nice day.